प्यारे विद्यार्थियों, गुड मॉर्निंग। आज हम भारतीय संविधान के बारे में, उसके प्रारंभिक परिचय के बारे में जानेंगे। संविधान क्या होता है? सर्वप्रथम हम ये जानते हैं कि संविधान क्या होता है। संविधान किसी देश का आधारभूत कानून है जिसके अनुसार उस देश की शासन व्यवस्था का संचालन होता है। यह अन्य कानूनों से उच्च होता है, सर्वोच्च होता है, क्योंकि अन्य कानून संविधान के अंतर्गत तथा अधीन होते हैं। क्योंकि संविधान मूलभूत कानून है जिसे बदलना कठिन है। संविधान समाज के आधारभूत मूल्यों पर आधारित होता है। संविधान लिखित या अलिखित दोनों प्रकार का हो सकता है। विश्व के अधिकतर देशों में लिखित संविधान हैं, जिनमें अमेरिका, फ्रांस, जापान, भारत आदि देशों का संविधान सम्मिलित है लिखित संविधानों में। केवल ब्रिटेन का संविधान ही ऐसा संविधान है जिसका कुछ भाग को छोड़कर शेष भाग अलिखित है, जो रीति रिवाजों, परंपराओं तथा अभिसमयों पर आधारित है। भारत का संविधान लिखित, निर्मित तथा विस्तृत संविधान है। भारत में जो संविधान का विकास है वो प्रारंभ काल से ही देखा जाता है। वैदिक काल में स्थानीय स्वशासन के लिए सभा, समिति तथा विदत नाम की संस्थाओं का उल्लेख मिलता है। इसी प्रकार दक्षिण में चोल राज्य के स्थानीय स्वशासन तथा राजस्व प्रशासन का उल्लेख दृष्टनीय है। लेकिन भारत में वास्तविक संवैधानिक विकास अंग्रेजों के आने के बाद में प्रारंभ होता है। इसके साथ ही हम देखते हैं कि किस प्रकार भारत के संविधान का विकास हुआ। इस हेतु हम भारतीय संविधान की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को दृष्टिगोचर करते हैं। भारत में अंग्रेज 1600 एडी में ईस्ट ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में व्यापार करने आए। महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने चार्टर पर हस्ताक्षर कर कंपनी को भारत से व्यापार करने की अनुमति प्रदान की।
भारत की तत्कालीन राजनीतिक परिस्थितियों का लाभ उठाकर कंपनी शीघ्र ही राजनीतिक शक्ति बन गई। सत्रह में बंगाल, बिहार, उड़ीसा के दीवानी अधिकार प्राप्त कर लिए। धीरे धीरे अपने साम्राज्य विस्तृत किया, शोषण का चक्र चलाया। इसके फलस्वरूप सत्रह में एक विद्रोह हुआ। उस विद्रोह के परिणाम स्वरूप अठारह में ब्रिटिश ताज ने भारत के शासन का उत्तरदायित्व अपने हाथों में ले लिया। ये 15 अगस्त उन्नीस तक जारी रहा। स्वतंत्रता के लिए आंदोलन हुए, जिसके फलस्वरूप 15 अगस्त उन्नीस को भारत को आज़ादी मिली। इस आज़ादी के बाद भारतीय जनता पर शासन हेतु संविधान की आवश्यकता महसूस हुई। 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान अस्तित्व में आया। ये संविधान यद्यपि संविधान सभा द्वारा बनाया गया था, लेकिन ब्रिटिश राज के दौरान कुछ घटनाओं तथा उनके द्वारा बनाए गए कानूनों का गहरा प्रभाव इस पर दृष्टिगोचर होता है। इन सब का विवरण इस प्रकार है। सबसे पहले आता है कंपनी का शासन, क्योंकि भारतीय भारतीय में जो अंग्रेज़ों का शासन हुआ था उसको दो भागों में बांटा जाता है। पहला कंपनी का शासन आता है जो 1600 के बाद में प्रारंभ होकर के अठारह तक चलता है और उसके बाद में ताज का शासन आता है, वो अठारह में प्रारंभ होकर 15 अगस्त उन्नीस तक चलता है। कंपनी के शासन के अंतर्गत हम देखते हैं कि किस प्रकार कंपनी ने भारतीय शासन को नियंत्रित करने के लिए कौन कौन से कानून बनाए। इसी कड़ी में पहला कानून प्रारंभ होता है सत्रह का रेगुलेटिंग एक्ट। ये अधिनियम अधिनियम ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को नियमित तथा नियंत्रित करने के लिए ब्रिटिश सरकार का पहला कदम था। इसने कंपनी को प्रशासनिक तथा राजनीतिक कार्य करने की अनुमति प्रदान की। इसके द्वारा भारत में केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी गई।